हेलो दोस्तों, I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो अक्सर हम अपनी गाड़ी, बाइक, स्कूटर OLX पे बेचते हैं या फिर कोई भी Online Platform पे बेचते हैं, तो उससे हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी होता है। जल्द से जल्द हमारी गाड़ी अच्छे सेलर को बिक जाती है, क्योंकि डीलर लोग जो है बहुत कम रेट लगाते हैं हमारी गाड़ियों का, और OLX पे ऐसे प्लेटफॉर्म पे जो है हमें ज़्यादा पैसे मिलते हैं। लेकिन दोस्तों आजकल आपको पता ही है OLX पे बहुत सारे फ्रॉड शुरू है इसके रिलेटेड। सो, आज हम बात करेंगे कि क्या-क्या चीज़ों का आपको ध्यान रखना है अपना वाहन OLX पे या फिर कोई भी प्लेटफॉर्म पे बेचने से पहले, ठीक है। सबसे पहली बात, जब भी आप आपके गाड़ी, बाइक, स्कूटर का फ़ोटो पोस्ट करोगे, आपको वो रजिस्ट्रेशन नंबर ब्लैंक करके छोड़ना है। मतलब उसको एडिटिंग से आप वो जो रजिस्ट्रेशन नंबर है, नंबर प्लेट है, उसको ब्लैंक करके ही फ़ोटो पोस्ट करना है। क्यों, मैं आपको बताता हूँ। तो क्या होता है, जब भी आप विथ नंबर प्लेट आपकी गाड़ी का फ़ोटो पोस्ट करते हो तो दोस्तों एक कोई भी Fraudster होगा, फ्रॉड बंदा होगा, वो आपके गाड़ी के फ़ोटो डाउनलोड करेगा, फिर अपनी एक फर्जी एक फ्रॉड ऐड बना के वो OLX पे पोस्ट करेगा, ठीक है। तो अभी समझो कोई सेलर बायर जिसको पता नहीं है, वो लोग वो जाएगा उस ऐड के पास, तो वो Fraudster क्या बोलते हैं कि आप मुझे फुल पेमेंट कर दीजिए, आप मुझे पैसे ट्रांसफ़र करवा दीजिए और यही यहाँ से गाड़ी लेके जाइए, मैं आउट ऑफ टर्न हूँ। ये लोग का ऐसा हिसाब होता है। तो भाई वो बंदा जो है वो गाड़ी ले लेगा और उस पैसे दे देगा, और फिर जब भी गाड़ी लेने जाएगा वो गाड़ी तभी होगी नहीं, तो उसके साथ फ्रॉड हो जाता है। फिर वो जिसके साथ फ्रॉड हुआ है वो बंदा जाएगा पुलिस स्टेशन, पुलिस स्टेशन में वो जाएगा, वो लोग ऐड चेक करेंगे, ऐड में आपकी गाड़ी का फ़ोटो होगा, गाड़ी आपके नाम पे है, तो आप फंसोगे। इसलिए गाड़ी का नंबर, जब भी आप OLX पे ऐड पोस्ट करते हो या कोई भी इस पे, तो आपको गाड़ी का नंबर प्लेट जो है वो आपको हाइड करना है, वो ब्लैंक करना है, ठीक है। दूसरी बात आती है दोस्तों, आरसी और इंश्योरेंस या कोई भी डॉक्यूमेंट का फ़ोटो आपको ऑनलाइन नहीं भेजना है किसी को भी, व्हाट्सएप से OLX पे किसको भी ना भेजे। प्रेफरेबली जो भी बायर इंटरेस्टेड है उन्हें फेस टू फेस कॉपी दिखाए, किसी को भी अलाउ मत कीजिए आपके जो डॉक्यूमेंट्स है उसका फ़ोटो दिखाना। क्यों मैं आपको बताता हूँ, तो ये Fraudster अगेन आपसे सारे डॉक्यूमेंट के फ़ोटो वगैरह मांगेंगे और फिर वो अगेन वो फेक ऐड बना के वो पोस्ट कर देंगे, फिर से आप फंसोगे, आपके सारी डिटेल्स उसमें तो आ जाएंगे, फिर पुलिस वाले आपके, आपके, आपको ही परेशान करेंगे। तो उससे अच्छा ये सारे डॉक्यूमेंट ना भेजे, फेस टू फेस ही जो सेलर है उसको दिखाए, ठीक है। अभी दोस्तों आते हैं, डील आपकी फाइनल हो रही है, सारी चीज़ आपको सेटिस्फैक्ट्री प्राइस मिल गई, अभी क्या करें। पहली बात दोस्तों, टोकन सिस्टम में बिलीव ना करें, क्योंकि दोस्तों क्या होता है, सेलर बायर हमें टोकन जो है वो दे देता है और फिर थोड़े दिन के बाद वो बोलते हैं सर मेरे पास पैसे नहीं है, मुझे प्रॉब्लम है, ऐसा वैसा बोलते हैं, और फिर टोकन ले लेते हैं। तो हमें भी दोस्तों जो है ख़राब लगता है फिर से आ, हाथ में आया हो पैसा फिर से देने के लिए। तो प्रेफरेबली वो बायर को बोलिए सर आप फुल पेमेंट लेके आइए, पूरी गाड़ी लेके जाइए, ठीक है। ऐसा भी नहीं करना है आपको कि वो बंदा बोलेगा मैं हाफ पेमेंट अभी दे दूंगा, आप मुझे चाबी दे दो, डॉक्यूमेंट दे दो, नहीं, ऐसा कुछ नहीं करना है। जब तक आपको फुल पेमेंट नहीं मिलता तब तक आपको कुछ भी नहीं देना है, गाड़ी का एक पार्ट भी नहीं देना है, फुल पेमेंट लीजिए और तभी जाके आप पूरी गाड़ी लीजिए, ठीक है।
अभी जब भी आप गाड़ी बेचते हो तो आपको एक, आप बोलोगे भाई बहुत परेशानी वाला काम है, लेकिन दोस्तों आपको एक नोटरी लेटर बनवाना है, ठीक है। क्योंकि गाड़ी जब भी आप दूसरे को देंगे, ओनरशिप ट्रांसफ़र में जो है टाइम लग जाता है, तो आपको एक नोटराइज लेटर बनवाना है। इसका फॉर्मेट उसमें आपको ऐसे लिखना है कि my name is dash dash और जो बायर का नाम है वो, गाड़ी का रजिस्ट्रेशन नंबर, मैंने उस बंदे को गाड़ी इस इस डेट पे बेची है और जो भी अभी इसके साथ गाड़ी के साथ जो भी होगा काम, एक्सीडेंट या चोरी या कोई भी क्राइम या कोई भी खराबी, वो इस बंदे की जिम्मेदारी है, मेरी अब इस गाड़ी के साथ कोई भी लाइबिलिटी या जिम्मेदारी नहीं है। ऐसे आपको एक नोटराइज लेटर बनाना है, क्योंकि दोस्तों बहुत लोग चालाक होते हैं, वो लोग जो है गाड़ी का ओनरशिप ही ट्रांसफ़र नहीं करवाते, गाड़ी आपके नाम पे रहती है, वो चलाते रहते हैं, ठीक है। तो आपको ये नोटराइज लेटर बनवाना है। और दूसरी बात, अगर आप एक डायरेक्ट सेलर को बेच रहे हो, डीलर का तो ठीक है, वो अच्छे से हैंडल कर लेते हैं, लेकिन अगर आप जो एक डायरेक्ट बायर डायरेक्ट बायर को बेच रहे हो तो आपको ओनरशिप उससे ट्रांसफ़र करवानी ही करवानी है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों क्या होता है, ओनरशिप ट्रांसफ़र करवाना ज़रूरी है, जब तक वो गाड़ी आपके नाम पे है वो गाड़ी आपकी लाइबिलिटी बन जाती है। तो उससे अच्छा आपको जो है ओनरशिप जल्द से जल्द ट्रांसफ़र करवाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। आप उसको हर रोज़ फ़ोन कीजिए वो बायर को कि भाई तू ओनरशिप ट्रांसफ़र कर ले कर ले कर ले, विदाउट ऐसे you know without owner without transfer of ownership गाड़ी चलाना भी एक क्राइम माना जाता है, ठीक है। अभी और एक चीज़ आती है दोस्तों, आपके फ़ायदे वाली चीज़, वो है नो क्लेम बोनस। अभी जब भी हम गाड़ी बेचते हैं, हमारा इंश्योरेंस में एक आपको एनसीबी करके वर्ड दिखेगा, ten percent, twenty percent, forty percent एक परसेंटेज होता है, वो होता है एनसीबी। तो जब भी आप आपकी गाड़ी बेचते हो आपको वो एनसीबी क्लेम मिल सकता है। कैसे मैं आपको बताता हूँ, जब भी वो न्यू ओनर अपने नाम पे गाड़ी ट्रांसफ़र करेगा तभी आपको जो है वो, आ, वो उस बंदे के गाड़ी के आर जो न्यू आरसी की कॉपी वो आपको लेनी है और वो इंश्योरेंस कंपनी में सबमिट करनी है और उसको उसमें आपको एनसीबी मिल जाएगा, ठीक है। Like let's say आप अपनी पुरानी गाड़ी बेचते हो, उसके बाद आपको समझो थर्टी परसेंट एनसीबी है, तो वो एनसीबी क्लेम करने के लिए आपको जो न्यू ओनर की आरसी है वो उसका आपको जेरोक्स आपको इंश्योरेंस कंपनी में देना पड़ेगा और आप आपके न्यू कार के इंश्योरेंस में वो twenty, thirty, forty percent NCB claim कर सकते हो। उससे आपको बहुत हज़ारों रुपए का फ़ायदा हो जाएगा, आपको बहुत ज़्यादा डिस्काउंट मिल जाता है आपके इंश्योरेंस क्लेम में, ठीक है। और जब भी आप कोई भी गाड़ी बेचते हो तो आपको जिस नए जिसको आप गाड़ी बेच रहे हो उसके आपको कोई भी दो आईडी प्रूफ की जेरोक्स आपके पास रखनी है एज अ रिकॉर्ड कि हाँ भाई मैंने इस बंदे को गाड़ी बेची है, ठीक है। तो दोस्तों ये चीज़ों का ध्यान रखें। OLX एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है गाड़ी बेचने के लिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आज की डेट में जो फ्रॉडस्टर्स है Jamtara में, झारखंड, बिहार, यूपी साइड में जो Fraudster है, ये सारे मज़ा ख़राब कर देते हैं, हज़ारों लाखों रुपए लाखों रुपए का नुकसान हो जाता है लोगों को। तो दोस्तों ऐसे चीज़ों से बच के बचिए, सावधान रहिए, सतर्क रहिए और दोस्तों हमेशा एक जेन्युइन सेलर, जेन्युइन बायर को ही गाड़ी बेचे, ठीक है। अगर आपको कोई भी डाउट, क्वेश्चन, क्वेरीज होगी तो आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो, मैं उसका जवाब आपको ज़रूर दे दूंगा, ठीक है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching.